दोस्तों, अगर आपका फाइनल डोर है, अगर वो बैंड हो गया है तो आप क्या करोगे, क्योंकि उसको सीधा करने के लिए बहुत सारा मुश्किल होता है, जल्दी सीधा होता नहीं है। अगर आपका sliding wardrobe का डोर है या नॉर्मल wardrobe का डोर है, अगर door band हो गया है तो उसको किस तरह सीधा करना चाहिए वही मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि उसको सीधा किस तरह से करना चाहिए परफेक्ट तरीके से, और वो हमेशा के लिए सीधा रहे, बाद में भी बैंड ना हो। तो क्या करें क्या नहीं करें, सबका सब जानकारी आपको, सब पूरे डाउट आपको इस video में क्लियर कर दूंगा। बस आपसे रिक्वेस्ट एक ही करूँगा, वीडियो कंप्लीट लास्ट तक देखिए तो ये आपको समझ में आएगा। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं कमलेश आपके अपने चैनल KK Furniture में आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए video को शुरू करते हैं।
दोस्तों, डोर को सीधा करने के लिए यहाँ पे मेरे पास एक फिटिंग है जो ebco company का है। ये फिटिंग दोस्तों डोर को सीधा करने के लिए लगाया जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये डोर है, ये फिटिंग है और ये इस तरह से पॉलीथीन में रहता है। और मैं यहाँ पे जो इसके ऊपर स्टिकर है, इसके ऊपर आप प्राइस भी देख सकते हैं और इसका जो जो कोड है, आप जो जिस हिसाब से इसको खरीद सकते हैं वो भी आपको इसमें दिख सकता है, मतलब देखने को मिल जाता है। तो इसको मैं दोस्तों फटाफट से खोल देता हूँ और खोल के आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या होता है, क्या क्या रहता है। तो यहाँ पे मैं पॉलीथीन को ओपन कर देता हूँ, उसके बाद इसके अंदर से मैं निकाल देता हूँ जो जो आइटम है। तो इसमें दोस्तों ज़्यादा कुछ नहीं रहता है, बस दो रॉड रहता है और बीच का मतलब कुछ फिटिंग रहता है, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे ये दो रॉड है जो इसमें लगाया जाएगा और ये एक छोटा पॉलीथीन और रहता है जिसके अंदर आपको वो जो बीच में मैंने आपको पहले बताया वो बीच में लगने वाला है। तो यहाँ पे देखेंगे ये रॉड है जिसकी मदद से इसको मतलब फिटिंग किया, मतलब दरवाजे को सीधा किया जाता है। और ये इसका डॉक्यूमेंट है जो कि देख के आप लगा सकते हैं। इसमें मतलब सारा चीज़ मेंशन किया रहता है किस तरह से लगाना चाहिए। इसमें आपको देखेंगे तो ebco company का है और यहाँ पे मॉडल नंबर भी आपको दिख रहा होगा और यहाँ पे आपको ड्राइंग भी दिख रहा होगा किस तरह से लगाना चाहिए। तो कुछ इस तरह से इसमें दिया हुआ है, आप चाहें तो इसकी मदद से भी लगा सकते हैं। इसमें सारे मुझे जो भी मतलब मेजरमेंट रहता है वो पूरे एम में रहता है, इंच में नहीं दिया रहता है। तो इसके हिसाब से भी आप लगा सकते हैं और मैं जो तरीका बता रहा हूँ उसके हिसाब से भी आप लगा सकते हैं। तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। और ये देखेंगे मैंने जो बोला था दो रोड है, तो ये दो रोड है। और यहाँ पे दोस्तों अगर आपका जैसे दरवाज़ा बाई सपोज छोटा है और ये रोड बड़ा है तो आप इस तरह से काट सकते हैं। आपको जितना दरवाज़ा बड़ा हो रहा है उसके हिसाब से कटिंग कर सकते हैं। इसमें आपको ध्यान देना है दोनों रॉड को बराबर बराबर कट करना है, एक रॉड को नहीं कट करना है, तो ही आपका दरवाज़ा जो सीधा होगा। तो वो बात का आपको ध्यान दे के कट करना है। अगर आपका दरवाज़ा इसके हिसाब से परफेक्ट आ रहा है तो नो डाउट कोई दिक्कत नहीं है, आप कटिंग मत कीजिए, उस तरह से लगा दीजिए। लेकिन अगर आप कटिंग करते हैं तो दोनों जो लेफ़्ट साइड और राइट साइड का दोनों जो रोड होता है उसको कटिंग कीजिए, एक को मत कट कीजिए। और उसके बाद ये प्लास्टिक को भी कट करना पड़ेगा आपको। और इसमें देखेंगे ये जो बीच में लगता है जिसके मदद से हम मतलब दरवाजे को सीधा करते हैं, ये लेफ़्ट राइट रहता है। अभी इसमें देखेंगे तो राइट साइड के टाइट हो रहा था और इसमें देखेंगे अगर इसमें हम राइट साइड की तरफ टाइट करेंगे चाहे लेफ्ट साइड टाइट टाइट करेंगे तो इसमें घुसेगा ही नहीं है। ये इसको जब बदल मतलब पलटी कर देंगे तो ये इसमें चला जाएगा आसानी से। इसको देखेंगे तो लेफ्ट साइड घुमा रहे हैं हम तो टाइट हो रहा है।
और यही अगर निकाल के इस रॉड में अगर हम फिटिंग करते हैं तो इसमें भी नहीं जाएगा ये। यानी कि कहने का मतलब ये है, ये जिस तरफ लगना चाहिए उसी तरफ लगेगा, इसको अगर उल्टा कर देंगे तो ये नहीं लगेगा। बस उस बात का ध्यान देके आपको इसको लगाना है। और इसके बाद क्या करना है, इसको आपस में जोड़ देना है। बस वही लेफ्ट राइट आपको ध्यान देके इसको जोड़ना इतना है कि फुल टाइट नहीं करना है, हाफ के ऐसा आसपास आपको टाइट कर देना है, फुल टाइट नहीं करना है, थोड़ा कर देना है, क्योंकि अगर लूज करना रहे तो कर सके और टाइट करना भी रहे तो कर सके। उस हिसाब से इसको मतलब फिटिंग कर देना है दोनों को आपस में। और फिटिंग करने के बाद इसको दरवाजे पे रख देना है, रख के इसको मतलब सेंटर मिलाना है, क्योंकि इसको सेंटर में ही लगाना चाहिए, ऊपर और नीचे दोनों तरफ जगह बराबर छोड़ना चाहिए। और उसके बाद इसमें देखेंगे तो यहाँ पे हमारा एक लॉक लगा हुआ है, क्योंकि ये ओपनेबल डोर का ये दरवाज़ा है। तो ये इसमें आपको ध्यान देना है, जैसे मान लीजिए हैंडल का खड्डा है, जो स्क्रू लगता है उसका खड्डा है, और ये लॉक है, तो लॉक के लिए भी जगह छोड़ दीजिए। कभी-कभी क्या होता है हमसे गलती हो जाता है, हम भूल के गलत जगह पे मार देते हैं तो वो दिक्कत हो जाएगा। उसके लिए आप देखेंगे यहाँ पे हमारा दो इंच जगह बन रहा है, तो यही सेम दो इंच मेजरमेंट हम लेके चलेंगे, ऊपर की तरफ भी और दो इंच छोड़ेंगे और सेम मेजरमेंट नीचे की तरफ भी छोड़ेंगे। तो हम यहाँ पे दो इंच के हिसाब से रख लेते हैं और रखने के बाद यहाँ पे देखेंगे हमको सेंटर मिल गया, ये जो पॉइंट दिख रहा है आपको इसका सेंटर मिल गया। और इसको हम मेजरमेंट कर लेंगे तो ये देखेंगे पौने तीन इंच के आसपास आ रहा है। तो हम ये मेजरमेंट को याद रखेंगे, ये मेजरमेंट हमको बराबर काम आएगा। और उसके बाद इधर से भी जो सेंटर वाला पॉइंट है उसका मार्किंग कर लेंगे, वो हमको इस फ़ायदा होगा, इधर से आपको मेजरमेंट करने में आसानी होगा, क्योंकि हम जब मार्किंग लगाएंगे तो वो हमको दूरी जो है ये मालूम चल जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे पाँच इंच आ रहा है, तो ये पाँच इंच आ रहा है। अब हम दूसरे तरफ का भी चेक कर लेंगे कि हमारा मेजरमेंट बराबर है कि नहीं। तो दूसरे तरफ भी देखेंगे दोस्तों, ये साइड से चार इंच छोड़ के है और पाँच इंच इधर भी आ रहा है, थोड़ा आधा थोड़ा बढ़ के है। तो हम वही सेम मार्किंग यहाँ पे पाँच इंच यहाँ पे उतार लेते हैं। और जो साइड से हमने पौने तीन इंच का मैंने बताया था, पौने तीन इंच, वो पौने तीन इंच का मार्किंग भी यहाँ पे कर लेते हैं। और सेम तरीके से दूसरे तरफ का भी मार्किंग करेंगे। ये मार्किंग दोनों तरफ परफेक्ट रखना है और ये जो पौने तीन का मार्किंग है ये भी आपको परफेक्ट रखना है। तो हमारा एक तरफ का मार्किंग हो चुका है, अब हम दूसरे तरफ का मार्किंग कर देते हैं। इधर भी सेम हम पाँच इंच का मार्किंग करेंगे और साइड से जो पौने तीन इंच का है वही पौने तीन इंच का मार्किंग इधर से भी करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे हम पौने तीन इंच का मार्किंग कर लेते हैं। तो ये पौने तीन इंच का मार्किंग हो गया है। अब ये मार्किंग से और ये मार्किंग के बीच का जो दोनों मार्किंग का सेंटर निकालना है आपको। जैसे दोनों दोनों तरफ का मार्किंग हो गया, उसका सेंटर निकाल लेना है और सेंटर में भी सेम मार्किंग करना है। तो दोनों तरफ का हम सेंटर निकाल लेते हैं और सेंटर निकालने के बाद निकालने के बाद बीच का भी मार्किंग कर देते हैं। तो यहाँ पे हम दोनों तरफ का चेक कर लेंगे कि हमारा सेंटर बराबर है कि नहीं है। तो हम दोनों तरफ का चेक कर लेते हैं और चेक करने के बाद यहाँ पे मार्किंग कर देते हैं। तो यहाँ पे नज़दीक से देखेंगे तो यहाँ पे भी मार्किंग हो चुका है और इसको भी हम पौने तीन इंच का मार्किंग कर देते हैं।
दोस्तों हमारा मार्किंग लगभग कंप्लीट हो चुका है। अगर हमारा जानकारी आपको थोड़ा भी अच्छा लग रहा हो तो video को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं इसी तरह कंटेंट कंटिन्यू बनाता रहता हूँ। आप लोग video देख लेते हैं ना तो video को लाइक करते हैं ना चैनल सब्सक्राइब कर लेते हैं, कर लीजिए, क्योंकि हमें उससे मोटिवेशन मिलता है और आगे video बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम दोस्तों पैंतीस एम एम का बीट लिए हैं और पैंतीस एम के बीट से यहाँ पे होल लगाएंगे। होल आपको कितना डीप तक रखना है वो मैं आपको बताऊँगा अभी। तो यहाँ पे मैं थोड़ा होल लगा लेता हूँ और यहाँ पे जो एक छोटा पॉलीथीन था उसमें एक कैप है, मैं अभी आगे आपको बता देता हूँ कितना आपको डीप रखना है। अभी थोड़ा हमारा मतलब डीप कम है, मैं अभी होल लगा के आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे यही मतलब इसके अंदर बैठेगा, तो ये जो उभरा हुआ है वही वाला पार्ट इसके अंदर जाएगा, तो उसके हिसाब से यहाँ पे होल लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। तो यहाँ पे एक एक करके जितना भी होल है, मतलब तीन होल है, ज़्यादा तो नहीं है, एक इधर एक उधर है एक सेंटर में है, वो तीनों होल को हम लगा के कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद आगे का फिटिंग करते हैं। तो फाइनली दोस्तों हमने पैंतीस एम एम बीट से होल लगा लिया। अब यहाँ पे देखेंगे बीच वाला जो जो जिसमें रॉड बैठ, बैठता है वो उसका मेजरमेंट करेंगे। तो ये हमारा तीन सूत के आसपास है, आसपास नहीं तीन सूत ही है, लेकिन हम यहाँ पे जो इसके, इसके लिए जो गाला कट करेंगे वो आधा इंच का कट करेंगे, वो यहाँ पे कट करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, जो पौने तीन इंच का मार्किंग कर लेंगे वो भी कर लेंगे, और उसके बाद इसके इधर दो सूत का कर लेंगे और दो सूत इधर कर लेंगे। तो ये हमारा बीच का आधा इंच का मार्किंग हो जाएगा और इसी लाइन पे हमको कट, कटर मशीन से कट कर देना है। इसमें कटिंग आपको जो पैंतीस एम का होल लगाए हैं उसके अंदर अंदर ही रखना है, बाहर नहीं जाना है। वो बात का ध्यान देकर आपको कटर मशीन चलाना है। और बार बार चला लेंगे तो क्या बीच का जो जगह खाली हो जाएगा, नहीं तो एक दो बार चलाएंगे तो क्या होगा कि मतलब बीच का मटेरियल निकालने में थोड़ा दिक्कत होता है। इसके लिए तीन चार बार पाँच तीन चार बार इसे चला देंगे तो जो जगह है वो एकदम पतला हो जाए, देखेंगे कुछ इस तरह से। और बाकी काटने के बाद आप इस तरह से निकाल देंगे तो ये जो जगह है अच्छी तरीके से साफ़ हो जाएगा और इसको साफ़ भी कर लेना चाहिए। तो यहाँ पे हम भी क्या करते हैं, साफ़ कर लेते हैं। यहाँ पे हमने आधा इंच का फर्शी लिया है और यहाँ पे देखेंगे तो ये हमारा गाला है अच्छी तरीके से साफ़ हो गया। अब इसमें दोस्तों इस तरह से इसको इसमें बैठा देना है और दूसरे तरफ का भी इसमें इस तरह से बैठा देना है। इसमें दोस्तों आप जब इस तरह से लगाएंगे तो एकदम आराम से बैठ जाता है और उसके बाद इसमें स्क्रू से फिटिंग कर देना है। इसमें स्क्रू दोस्तों जितना होल दिया है सारे में स्क्रू लगाना है। स्क्रू ऐसा नहीं कि दो में लगा दे दो छोड़ दे, ऐसा नहीं करना है। आपको जितना होल दिया है सारे होल में आपको स्क्रू लगाना है। उससे होगा ये, जब हम इसको दरवाजे को सीधा करेंगे तो ये ऊपर उठने लगता है। जैसे अगर स्क्रू बीच में छोड़ देंगे, कहीं कहीं नहीं लगाएंगे तो ये ऊपर उठने लगेगा तो आपको दिक्कत होगा, फिर बाद में भी आपको स्क्रू लगाना ही पड़ेगा कंपलसरी। तो जितना होल दिया है सारे में स्क्रू आपको अच्छी तरीके से टाइट कर लेना है। तो हमने स्क्रू टाइट कर लिया। अब ये देखेंगे बीच वाला पार्ट है, तो यहाँ पे राउट के लिए ये बीच में जगह दिया हुआ है, तो आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे रख लेना है और इसको भी स्क्रू से फिटिंग कर लेना है। स्क्रू से फिटिंग कर लेना है।
तो दोस्तों ये ये भी हमारा फाइनल फिटिंग हो चुका है। अब इसके इसमें देखेंगे ये जो बीच में होल दिख रहा है, बस इसी में इसी में रॉड डाल के कुछ इस तरह से मतलब घुमाना रहता है तो ये टाइट होता है। अब इसमें हम इस तरह जब फिटिंग करने के बाद इस तरफ कैप लगा देना, अभी नहीं लगाना, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। अब इसको दोस्तों हम सीधा करेंगे। तो सीधा करने के लिए हम क्या करेंगे, डोर को खड़ा कर लेंगे। खड़ा करने के बाद सीधा करेंगे तो ज़्यादा ईजी रहेगा, हमको मालूम चलेगा डोर हमारा सीधा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो कुछ इस तरह से उसमें रॉड को डाल लेना है, उसको घुमाना है। अब इसको मैं बताता हूँ किस तरह से सीधा होता है। जैसे मान लीजिए ये दरवाज़ा अभी किस तरह से है, ये मतलब बाहर की तरफ बैंड है, तो इसको क्या करना है आपको, बड़ा, जैसे रॉड को बड़ा करना है। जब खोलेंगे तो ये बड़ा होगा, अगर टाइट करेंगे तो ये छोटा होगा, छोटा होगा तो अंदर की तरफ बैंड करेगा, अगर खोलेंगे तो बाहर की तरफ बैंड होगा। अभी जैसे अंदर की तरफ बैंड है, बा, सॉरी बाहर की तरफ बैंड है, तो इसको खोलेंगे तो ये सीधा करेगा। अगर यही बाहर की तरफ बैंड रहता है, सॉरी अंदर की तरफ बैंड रहता तो इसको अगर टाइट करते तो ये सीधा करता। तो कुछ इस तरह से दोस्तों सीधा होता है। तो यहाँ पे देखेंगे जो हमारा दरवाज़ा है अच्छी तरीके से सीधा हो चुका है।
दोस्तों मैं आशा करता हूँ अगर आप वीडियो आप यहाँ तक देखे होंगे तो 100% आप दरवाजे को यानी डोर को सीधा करना सीख गए होंगे। दोस्तों हमारा ये वीडियो कैसा था कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं इसी तरह का कंटेंट कंटिन्यू बनाता रहता हूँ। तो मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।